500 Watt से नीचे का solar panel आप अपने सिंगल बैटरी को चार्ज करने के लिए कभी मत खरीदिएगा। मैं आपको इस video में कुछ ऐसे रीजंस बताऊंगा जिससे आपको भी यकीन हो जाएगा कि 500 Watt से नीचे का solar panel आपकी बैटरी के लिए परफेक्ट नहीं है। जैसे दोस्तों, हमारे व्यूअर्स हमेशा कमेंट करके बताते रहते हैं कि सर हमारे पास 200 Watt का solar है और हम solar panel का इस्तेमाल तो कर रहे हैं, लेकिन इससे हमें कोई बेनिफिट समझ में नहीं आ रहा है। मतलब कि हमारे घर का बिजली का बिल पहले जितना आता था लगभग अभी भी उतना ही आ रहा है। तो इसका हम मेन रीज़न बताएंगे कि क्यों आप क्या गलती कर रहे हो, कैसे आप अपने इन्वर्टर और solar panel का इस्तेमाल कर रहे हो जिसकी वजह से आपके बिजली बिल पर कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है। और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको 500 Watt से नीचे का solar panel आपको अपनी बैटरी के लिए क्यों नहीं लेना है। अगर आप 150 एम्पियर बैटरी का यूजर्स हो या फिर 200 एम्पियर बैटरी यूज़ करते हो तो आपको 500 Watt से नीचे का solar panel आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। मैं आपको पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो प्लीज़ video को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए, सबसे पहला प्रॉब्लम होता क्या है कि सुबह से लेकर के शाम तक हमें लगता है कि हम solar panel से ही सारे अपने घर का सारा लोड चलाते हैं। जैसे सुबह से हमारा solar panel स्टार्ट हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना, तो मेन सुबह में हम क्या करते हैं, मेन जो ग्रिड से कनेक्शन आए हुए हैं उसको हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं और solar panel से हमारी बैटरी भी चार्ज होती है और इन्वर्टर से हमारे घर का उपकरण चलता है। लेकिन दोस्तों, जैसे ही नाइट का टाइम होता है, नाइट के टाइम में जैसे ही मेन सप्लाई अपने घर का ग्रिड का सप्लाई हम अपने घर में भेजते हैं तो उस समय हमारा इन्वर्टर जो है चार्ज होने लगता है। तो इसका सीधा सीधा यही मतलब हुआ कि हम जो भी उपकरण यूज़ कर रहे थे तो वो solar panel से सफिशिएंट नहीं था। यानी कि solar panel 200 Watt electricity generate कर रहा था तो हम 200 Watt से ज़्यादा का हम उपकरण चला रहे थे, जिस वजह से हमारा बैटरी भी डिस्चार्ज हो चुका है। तो जब भी हम ग्रिड का पावर अपने घर में भेज रहे हैं तो उस समय हमारा बैटरी चार्ज होने लगता है। अब बैटरी चार्ज होते टाइम एक घंटा अगर हमारा बैटरी चार्ज हुआ तो एक घंटा में वो बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर लेता है। तो मीन्स कि यही है कि हमारा जितना solar panel करंट जनरेट कर रहा था उससे ज़्यादा हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर रहे थे। तो इसका साफ साफ यही मानना है कि 200 Watt solar अगर हम लगाए हुए हैं तो हमें इससे बड़ा solar system लगाने की आवश्यकता है। चीज़ तो पहला चीज़ तो क्लियर हो गया कि आपको 200 Watt solar panel सफिशिएंट नहीं है। दूसरा चीज़, अगर आप 500 Watt का solar panel लगाते हो तो आपको क्या करना है, सुबह के टाइम में सेम वही चीज़ इस्तेमाल करना है। मॉर्निंग के टाइम पे आपको मेन सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर देना है और इवनिंग में आपको लगभग तीन बजे के आसपास में अपने घर का जो मेन सप्लाई है ग्रिड का है उसको ऑन कर देना है। अगर आप ग्रिड को बार बार ऑन या ऑफ नहीं करना चाहते हो तो आप MPPT solar charge controller का इस्तेमाल करोगे तो आपको ये सब ऑन ऑफ करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। MPPT solar charge controller में होता क्या है कि जब आपका बैटरी फुल चार्ज हो जाता है solar panel से और करंट मिलते रहता है तो हमारे ग्रिड का कनेक्शन ऑटोमेटिक वो डिस्कनेक्ट कर देता है और तब तक दोस्तों वो दोबारा ग्रिड का कनेक्शन नहीं देगा जब तक आपका solar panel आपकी बैटरी को अच्छा करंट सप्लाई करते रहेगा। यानी कि तीन बजे के आसपास में अगर solar panel से कम इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है और उसको पता चल जाएगा कि हाँ बैटरी 80 परसेंट से ज़्यादा डिस्चार्ज हो रही है तो वो ग्रिड का भी पावर सप्लाई भेज देगा। यानी कि 80 परसेंट से ज़्यादा बैटरी को डिस्चार्ज होने नहीं देगा और ग्रिड से लगेगा बैटरी को चार्ज करने के लिए। तो ग्रिड से ज़्यादा समय नहीं लगेगा, जबकि ऑलरेडी हमारा बैटरी एटी परसेंट चार्ज है तो ग्रिड को ज़्यादा समय नहीं लगेगा इन्वर्टर को हमारी बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए। यहाँ पर तीन बजे के बाद लगभग हमारा इन्वर्टर भी हमारी बैटरी को चार्ज करने लगेगा। लगभग पंद्रह से बीस मिनट में हमारा बैटरी जो है फुल चार्ज हो जाएगा। तो इस वजह से मैं आपको क्लियर कर दूं कि कभी भी आप अपनी बैटरी के लिए solar panel परचेज करने जा रहे हो तो चाहे डेढ़ सौ यूज़, डेढ़ सौ एम्पियर बैटरी यूज़ कर रहे हो या फिर दो सौ एम्पियर बैटरी यूज़ कर रहे हो, आप कभी भी 500 Watt का नीचे का solar panel आपको नहीं परचेज करना है। अब दोस्तों ऑलरेडी जिन्होंने 100 Watt 200 Watt solar panel purchase किया हुआ उनका क्या होगा? देखिए दोस्तों वो आप 200 250 वाट का आप solar panel और बढ़ा सकते हो, या फिर दोस्तों आप 150 एम्पियर 200 एम्पियर बैटरी का इस्तेमाल करते हो तो आप 500 वाट का solar panel एक और खरीद करके आप उसमें मर्ज कर सकते हो, दोनों को आप साथ में यूज़ कर सकते हो। ओके गाइस, तो उम्मीद करते हैं इस video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके जरूर पूछें। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करें।